मंडी संसदीय क्षेत्र से भाजपा सांसद रामस्वरूप शर्मा ने पूर्व सीपीएस नीरज भारती को मानसिक रूप से विकलांग बताया है। मंडी में पत्रकारों से अनौपचारिक बातचीत में सांसद रामस्वरूप शर्मा ने कहा कि नीरज भारती मानसिक रूप से विकलांग हो चुके हैं। नीचता भरे काम करना उनकी आदत बन चुकी है। उन्होंने कहा कि स्वर्गीय पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी को लेकर उन्होंने जो टिप्पणियाँ सोशल मीडिया पर की हैं, उन्हें किसी भी लिहाज से बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। रामस्वरूप शर्मा ने कहा कि जब नीरज भारती एक विधायक और सीपीएस थे तो सदन में और सदन के बाहर उनकी अभद्रता से हर कोई परिचित रहा है। उन्होंने कहा कि नीचता भरे काम करना नीरज भारती की आदत बन चुकी है।
देखिए, वो मानसिक रूप से विकलांग व्यक्ति है। जब वो सीपीएस थे तो विधानसभा जिस तरह उनकी हरकतें हुई हैं, कुछ हरकतें मैंने अपनी आँखों से भी देखी, मुझे वहाँ कार्रवाई देखने का मौका मिला था। और लगातार वो अभद्रता का जिस तरह व्यवहार वो करते रहे, ऐसे व्यक्ति को जो मानसिक रूप से विकलांग हो और वो एक वो आदत जैसी उसकी बनी हो, तो ऐसे व्यक्ति को क्या बोला जाए। वो जो भी कार्य कर रहे हैं वो निष्ठा भरा कार्य कर रहे हैं और वो, वो एक उनकी आदत बन गई है।
रामस्वरूप शर्मा ने कहा कि ऐसे व्यक्ति को किसी भी राजनीतिक दल में रहने का अधिकार नहीं है, क्योंकि राजनीति में इस प्रकार की भाषा के लिए कोई स्थान नहीं है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी को नीरज भारती के खिलाफ कब का एक्शन ले लेना चाहिए था, लेकिन संगठन अभी तक उनकी हरकतों को बर्दाश्त कर रहा है।
ये तो तुरंत कार्रवाई होनी चाहिए। ये तो जो मैं चाहूँगा चाहे उनकी केंद्र की संगठन हो या प्रांत का संगठन हो, ऐसे अभद्र कार्य के लिए, अभद्र टिप्पणियों के लिए जो माननीय प्रधानमंत्री हमारे रहे, विश्व स्तरीय नेता रहे, उनके बारे में बोलना, किसी महिला नेत्री के साथ इस तरह अभद्र भाषा का प्रयोग करना, उस पर तो तुरंत एक्शन होना चाहिए। बड़ा विलंब कर दिया जो, जो हमारे कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष हैं और जो नेता हैं यहाँ, उस पर कार्रवाई करनी चाहिए।
Bureau report, Pole Star TV, Mandi.